पाकिस्तान अधिक्रित कश्मीर में आतंक्यों के खिलाब भारती सिना की बड़ी कारवाई के बाद सामने आने के बाद हर मीडिया चानल ले से तुरन ब्रेकिंग बनाकर अपने चानल पर चला दिया सबसे तेज होने की होड में हर मीडिया चानल ने एक बार फिर साबित कर दिया कि दर्शकों को दखाई जा रही उनकी ब्रेकिंग न्यूस किसी प्रमारिक शोत पर आधारित नहीं होती बलकि फेरचाल का ही नतीजा होती है आज लगबर हर चानल और न्यूस वेबसाइट पर इतनी बड़ी खबर की प्रात्मक्ता जाचिविन्या बताए गया कि भारती सेना नी पियोके में आतंकियों के लॉंच पैट पर एयर स्ट्राइक करते हुए उससे तबाह कर दिया खबरों में ये भी कहा गया कि इससे पहले कुफिया अजंसी लगतार जानकारी दे रही थी कि पियोके में आतंकियों का जमावड़ा बढ़ रहा है कम से कम 350 आतंकी सरहत पार से भारत में घुसपैट करने की कोशिश में लगे हुए है चानलों ने कहा कि आतंकियों को सबक सिखाने के लिए भारती सुरक्षाबल ने ये कारवाही की है हलाकि खबर को फैलते ही कुछ टाइम ही हुआ था कि सेना के कई सूत्रों ने किसी भी प्रकार की फारिंग को नकार दिया और रक्षामंतुराले की ओर से भी इसका खंडन किया गया सेना ने अपने आधिकारिक बयान में कहा कि आज लोसी पर कोई फैरिंग ही नहीं हुई ट्विटर पर अभी भी कई लोग ऐसे हैं जो जूट को फैलाने में लगे हैं और कई लोग ऐसे हैं जो सचाई जानने के बाद अब इसे डिलीट कर रहा है लेकिन एक यूजर ने लिखा कि इस तरह हमारे देश के पत्रकार हमारे समाज को मजबूत बनाने में अपनी भूमिका निभाते हैं ये वास्तव में पागल है जो सतरह से ये पीपोल स्ट्रिक्स हासल करने के लिए जूटी प्रचार में बढ़ावा देते हैं यहां तक किवे सश्यस्त्र बलों की गरिमा बनाये रखने के लिए परवा भी ने करते शर्म की बात है वह एक यूजर ने लिखा कि मुझे लगता है कि हमारे पत्रकार भारती सेना के चंडे से ज़ादा तेज है फिर से पियोके के चहरे पर खुशी के आसू बहाते हैं अच्छा चहरा खुशी के आसू के साथ है खुशी के आसू के साथ खुशी है पताते किस एयर स्ट्राइक की खबरें मीडिया में पीटी आई के हवाले से चलाई गई जबका सेना जबकि सेना का कहना है कि उनकी ओर से कोई फाइरिंग नहीं हुई सेना की बयान की पुष्टी एनाई और डीडी न्यूस की ओर से की जा चुकी है वियर पुष्ट, SPN 9 News